Hi guys, welcome back Radha ki Rasoi. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। दोस्तों, साउथ इंडियन खाना हर किसी को पसंद होता है, तो आज मैंने सोचा आप सबके साथ भी एक रेसिपी शेयर करते हैं। मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स वेज इडली। इडली हम सबको पसंद होती है। इसके लिए हम लेंगे दो कप सूजी, सूजी बारीक वाली, और एक कप लेंगे दही। और दही जितना दही लिया है उतना ही हम पानी लेंगे और एक चम्मच लेंगे नमक। और ये मैंने मिलाई है चार काली मिर्च जो मैंने पीस ली थी। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। जैसे मैंने बताया कि जितना आप दही लो उतना ही आप पानी डालो। तो अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद अगर आपका बैटर थोड़ा गाढ़ा सा है तो उसमें थोड़ा और पानी ऐड करेंगे। ये देखिए मेरा थोड़ा गाढ़ा है, इसलिए मैंने थोड़ा सा आधा कप पानी और मिलाया। इसे अच्छे से मिलाएंगे और इसके बाद हम इसे रेस्ट के लिए रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। अब हम लेंगे कुछ वेजिटेबल जो हमें उसमें डालनी है। मैंने दो गाजर, दो टमाटर, एक शिमला मिर्च और दो हरी मिर्च और पचास ग्राम पनीर ली है। अब इनको या आप कद्दूकस कर लो या एकदम फाइन चॉप कर लो, बहुत महीन। तो मैंने कद्दूकस कर लिया है सबको। और आपके पास जो भी वेजिटेबल है आप वो ऐड कर सकते हैं। मेरी वेजिटेबल सारी कद्दूकस हो चुकी हैं। अब हम इनको बारी बारी से जो हमने पेस्ट बनाया है, जो बैटर तैयार किया है, उसमें मिला देंगे। दोस्तों, साउथ इंडियन खाना बहुत ही हेल्दी होता है, ये तो आप सब जानते ही होंगे। और इडली भी बहुत ही हेल्दी होती है, आप अलग अलग प्रकार से बना सकते हैं इसे, और इसे और भी हेल्दी बना सकते हैं। आप इसमें पनीर डाल दो, आप जितनी चाहो वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं और उसे उतना ही हेल्दी बना सकते हैं। तो अच्छा खाइए, हेल्दी रहिए, यही मेरा मोटो है। अब हम इसमें थोड़ा सा हरी धनिया हरी धनिया मिला के हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, बहुत अच्छे से। कम से कम एक से दो मिनट हम इसे बराबर इसी तरह से मिक्स करेंगे। नमक ऑलरेडी हम मिला चुके हैं। ये देखिए हमारा बैटर पूरी तरह रेडी है। हमने इसे दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दिया था पहले। अब हम इडली का सांचा लेंगे और उसे हम ग्रीस कर लेंगे, थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे।
और मैंने पानी रख दिया है ऑलरेडी गर्म होने के लिए। अब हम जब हमारा तेल लग जाए सांचे में, उसके बाद हम डालेंगे एक सैशे इनो का। हमें सारा काम कर लेना है, उसके बाद ही इनो डालना है, क्योंकि हमें इसके बाद रेस्ट के लिए नहीं छोड़ना। इस चीज़ का आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। ये देखिए, और इसे अच्छे से मिलाएंगे और मिलाने के बाद हम जल्दी से जो सांचे हैं इडली के उसमें इसे रख देंगे। ये देखिए, अच्छे से फैला देंगे। पानी ऑलरेडी हमारा रखा हुआ है। जब आप डालें तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, पहले आप पानी रख दें और पानी गर्म होने लगे तभी आप ग्रीस करें, उसके बाद ही आप उसमें इनो डालें। मैं ये बात आपको बार बार इसलिए कहती हूँ क्योंकि अगर आप इनो डालने के बाद आप रेस्ट पर रखते हो तो वो फ्लफ़ी और सॉफ्ट नहीं बनेंगे, इसलिए बार बार मैं आपको बताती हूँ कि इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। मैंने बारी बारी से सब में भर लिया है बैटर। अगर दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को और मेरे इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कैसी बनी है। आप सब लोग ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, पानी मेरा उबलने लगा था, मैंने इसे रख दिया और पंद्रह बीस मिनट के लिए मैंने खोला नहीं है। ये देखिए, पंद्रह बीस मिनट हो जाए उसके बाद ही आप चेक करें। देखिए दोस्तों, हमारी इडली बन चुकी है, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पंजी बनी है। इस पर मैंने थोड़ा सा कद्दूकस कर लिया था पनीर, वो ऊपर से डाल दिया। गार्निश के लिए मैंने थोड़ा सा हरा धनिया और चटपटे स्वाद के लिए मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाला है। और ये देखिए, आप इसे सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ या नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते। तो आप प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much guys.